शुरुआत करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर से जो निकल के सामने आरे बोड़ प्रिक्षा 2021 के विद्धार त्यू लिए एक बहुती बड़ी खुशकबरी और अपडेट जी अमित्रू सरकार की तरफ से दो बड़े एलान किये गए बोड़ प्रिक्षा 2021 के चलते हैं और स सात्रू हित में ये दो बड़े फेंश्टे निकल के साबने आरे सरकार की तरफ से जिसकी संपूर्ण जानकरी आपको इस वीडियो विद्बुर के साथ में मिलने वाले तो वीडियो के इन तक देखीगा साथ ही आप अपने बोड़ का भी नाम कमेर सेक्षन जू लिकेगा ताकि आपके बोड़ से जूरी जो भी अपरेट आएगी सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी बोड़ की परिक्षाओं में जो चात्र शामिल होंगे उनके लिए कुछ कोशिश हैं अब बोड़ यहां पर करता हुआ नजर आ रहा है ललित जुड़ रहा है इस कबर पर जानकारी के साथ जी मीडिया समवाता था ललित क्या इनिशियेटिव है यह और उसके जरीए कैसे सुर्ण्स को फायदा होगा बिल्कुल सुमित अगर बात की जाए इस बार अभी तक एक बार भी क्लास नहीं लगी है दूसरा लगता स्लेबर स्कम किया जा रहा है ऐसे में बित्यार्कियों को जो बोर्ड का पैटन है बोर्ड में जो पेपर आता है उसका पैटन बताने के लिए मादमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से मौडल पेपर जारी किये जाएंगे बात की जाये, कख्षा 1 से लेकर आ हमरी तक का जहां पचास 20डी स्लेएश कम किया है तो वहीं बॉर्ड का भी 40 दी स्लेश दी स्लेवस कम कर दिया गया है ऐसे में कौन से बचे होई स्लेश से पेपर आयेगा किस सGod का पेपर आयेगा, कैसे उनको कलना होगा इसका model paper जारी किया जाएगा जिससे विद्यारती को बहुत रहात दिलेगी क्योंकि जब इसकूल में जाते थे तो इसकूल में इस तरह की कई परिक्षाएं आई जित होती थी जिससे उनको परिक्षा के pattern का पता बढ़ता था लेकिन इस बार pattern जारी नहीं हुआ ऐसे में उनको model paper जारी करके उनको परिक्षा का pattern बताए जाएगा बिल्कूल तो राहत जो है वो छातरों के लिए होगी क्योंकि इस पूरे साल के अगर हम बात करें तो पूरे सेशन में classes यहां पर नहीं हुए तो बच्चों को जरूर है कि आकर किस तरीके से अपने एक्जाम देना इसकी तैयारी करवाना उसकी कोशिश जो है बोर्ड यहां पर खरता हुए नजर आ रहा है बहुत शुक्री अलगर